राम राम भाई सारे बाईयाने बाई आज बतावांगे देशी वेट गिनर के बारे में जो अपना रसोई में त्यार हो जाओगा अपने गर पे इए बिल्कुल नेचुरल आपने क्या करना है थोड़ा आठा लेना है और आठे के अंदर पहले थोड़ा घी डाल लेना है दो चम्मच और फिर उसके अंदर पानी डाल को उसको गूंद लेना है अच्छी तरह ताकि घी डालने से ताकि क्या रोटी अच्छी करारी बन जाओए और जो आपा रोटी रोजाना खाते हैं उस रोटी से थोड़ा हा मोटी रोटी बनानी है आपने तो अच्छी तरह वो चूरी जा सके तो उसके अंदर आपने फिर गूड लेना है गूड के बारिक बना लेना है बिल्कुल बारिक बना के उसके अंदर डाल लेना है और रोटी चूरते रहो उसके अंदर थुड़ा थुड़ा गी डालते रहो गरम गरम चूरना है और अब चूरते समय है इतना गी डालना कि आपकी अंगलिया के बीच में से गी निकलना चाहिए इतना गी डालना उसके अंदर ठीक है और उसको जब तक चूर देना है जब तक वो बिल्कुल अलव की तरह नहीं हो जाए बिल्कुल बारिक और ये अपना चूरमा रेडी हो गया इसके साथ आपने क्या लेना है मिक्स दाड जो अपना देश्ची की में छोक लगा गया है और यह दोनों चीजरों में देश्ची की यूज़ करना बाई ची गाय का ची बैस का और इसके साथ दाल लेजो फिर आप डाल ले रहे हो तो इस चीज अगर आप दो फैरकर लेंच के टाइम इस डाइट को ले रहे हो तो इसके बाद आपने पी नहीं है आदी किलो या एक किलो च्छा च्छा जिसको लस्ती बोलते है तो अगर आप इस डाइट को नाइट के खाने में ले रहे हो तो इस खाने के बाद आपने लेना एक लीटर मलाई वाड़ा दूद जो आपका वेट गेन करेगा मैं गारंटी देता हूँ भाई साब 15 दिन में आपका वेट गेन आप 15 दिन आप इस डाइट को फोलो करके देखो और बिल्कुल नैचुरल भाई यही संदेज देना था आज राम राम बाई